हेलो my dear student, जैसा कि आपको पता है कि Haryana ADO की जो है वैकेंसी जो है वो आ चुकी है। एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट ऑफिसर जो है, और कहाँ पर आई है भाई, किस राज्य में आई है, हरियाणा में आई है। दूसरा, सभी जो एग्रीकल्चर बीएससी ऑनर्स वाले जो स्टूडेंट हैं इस फॉर्म को भर सकते हैं। उससे पहले एक विशेष बात, क्योंकि ये वैकेंसी पहले भी आई थी लेकिन अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है कि जिन्होंने पहले फॉर्म भरा था, जिन्होंने पहले पेमेंट दिया था, उसका क्या होगा। ये स्थिति स्पष्ट हो रही जब ऑनलाइन जो फॉर्म है इसके फिर से जो रीओपन होने जा रहे हैं उसके बाद स्थिति स्पष्ट हो रही। तो क्योंकि अब ये वैकेंसी जब आई है तो इसको हम एक बार जो है अच्छे से इसको रीड कर लेते हैं, क्या है इसमें परिवर्तन कुछ हुआ है, क्या है, कब फॉर्म भरे जाएंगे, कौन क्या एलिजिबल है। देखो ये जो आ, पोस्ट आई थी पहले उस टाइम, तो देखो इन्होंने क्या किया, हाथ से ही लिख दिया, जो भी फॉर्म आया था हाथ से ही लिख दिया इसके अंदर। इसको ऐसा ना समझें कि हाथ से लिखा गया तो ऐसे ही फर्जी है, नहीं, वेबसाइट पर ऑलरेडी अपलोडेड है, है ना, निश्चिंत रहो आप। चलिए तो वैकेंसी के बारे में अपडेट देते हैं। देखिए वैकेंसी का नाम क्या है, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर एडीओ। क्या है एडीओ, और कौन से राज्य ने निकाली है, हरियाणा राज्य ने। सभी एलिजिबल हैं, जितने भी बीएससी ऑनर्स वाले जो स्टूडेंट हैं वो एलिजिबल हैं। बात करें ब्रीफ में बताऊं ना, निश्चिंत रहो आप, बहुत ही ज़्यादा जो है ब्रीफ में इसको जो है मैं बताऊंगा आपको। थोड़ा सा टेक्निकल जो फॉल्ट्स हैं वो आ जाते हैं, क्षमा चाहता हूं मैं। फिर उसके बाद यहाँ पर नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो टोटल जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो कितनी है, छह सौ है, है ना। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि नंबर ऑफ सीट्स जो है टोटल कितनी है, छह सौ है। ये मेरे जो टेलीग्राम चैनल है Agri Power Jaipur, Agri Power Jaipur जो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, इस पर जो है ये आपको जो है पीडीएफ आपको मैं सेंड कर दूंगा दोनों की। ध्यान रखें भाई, क्योंकि आने वाले समय में अभी इसका सिलेबस जारी नहीं हुआ है, जैसे ही सिलेबस जारी होता है तो आपकी जो क्लासेज हैं वो भी आपको ऑनलाइन प्रोवाइड कराई जाएंगी। क्लियर है? चलिए और देखते हैं सबसे वेरी इंपॉर्टेंट। अब क्योंकि ये बहुत पहले आई थी तो अभी इसमें ध्यान रखें भाई, ऑनलाइन जो ओपनिंग जो है एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो हो रहे हैं ट्वेंटी नाइन से, ध्यान रखें भाई ट्वेंटी नाइन जून से, ट्वेंटी नाइन जून से और उन्नीस जुलाई, ध्यान रखें इस चीज़ का। और डेट देखो, बहुत से स्टूडेंट जो है लास्ट डेट पर फॉर्म भरते हैं और बहुत सारी फिर प्रॉब्लम्स होती हैं। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप जो है फॉर्म को जैसे ही स्टार्ट हो तभी से आप भरना प्रारंभ करते हैं या जल्दी भरते हैं यदि भरना है तो। कब? ट्वेंटी नाइन जून से उन्नीस जुलाई, इसका ध्यान रखें ट्वेंटी नाइन जून से उन्नीस जुलाई को है।
बाकी उसके बाद जैसे ही आप फॉर्म भरते हो तो ऑटोमेटिक जो है आपको फ़ी पेमेंट भी करना है और कोशिश करें इसको ई मित्र के द्वारा भरें, है ना। खुद से भरने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि बहुत डॉक्यूमेंट्स जो हैं स्कैन होंगे इसमें। अभी मैं आपको बताऊंगा स्कैन क्या क्या करना पड़ेगा। फिर दूसरा आपको फॉर्म कहाँ से भरना है, ये देखो, ये वेबसाइट है H P S C Haryana P S C dot G O V dot in, इस वेबसाइट से जो है ये फॉर्म भरा जाएगा। कौन एलिजिबल है इसको मैं पहले ही बता दूं, बीएससी ऑनर्स, जिन्होंने बीएससी ऑनर्स, जिनकी डिग्री पे बीएससी ऑनर्स लिखा हुआ है वो एलिजिबल है, यानी कि मेनली गवर्नमेंट और या आईसीआर से एफिलेटेड कॉलेज वाले ही एलिजिबल हैं। प्राइवेट वालों को इसमें अलाउ नहीं किया गया है, याद रखें, ठीक है। प्राइवेट यूनिवर्सिटी जो आईसीआर से एक्रेडिटेशन मिला हुआ है वही एलिजिबल है। बेसिक सी जानकारियाँ हैं, डेट डेट ऑफ एप्लीकेशन कब से स्टार्ट है ऑनलाइन, ये मैंने बता दिया है ना। बाकी रही ये एप्लीकेशन आप डिटेल में खुद पढ़ना, जो ज़रूरी चीज़ें हैं केवल मैं वही आपके बता रहा हूँ। फिर दूसरी बात आती है कि भाई आपकी जो भी समस्या है उनका समाधान आप ये हेल्प डेस्क है इनका, यहाँ पर कमेंट करने की बजाय आप यहाँ पर ये कॉल जो नंबर लिख रहे हैं इन नंबर पर आप जो है कॉल कर सकते हैं। जो वर्किंग आवर है नौ बजे से इवनिंग छः बजे तक आप कॉल कर सकते हैं, क्योंकि जनरली कॉल यही रहेंगे कि उनका क्या जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया था। चलिए उसकी भी सूचना निश्चिंत रहिए, आप चैनल को सब्सक्राइब करें, सभी जो सूचना है वो मैं आपको टाइम टू टाइम इसी चैनल के माध्यम से दे, देता रहूँगा। बाकी 600 पोस्ट हैं, इसके बारे में ये आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से कैटेगरी वाइज जो है वाइफर जो है किया गया है इसको, नंबर ऑफ पोस्ट को, है ना। चलिए और आगे बढ़ते हैं। हाँ ये रही वेरी इंपॉर्टेंट, देखो यहाँ पर जो लिख के दिया है degree in BSc honours in agriculture from any recognise university. देखो इसमें सीधे तौर पर हम कह सकते हैं कि प्राइवेट वाले जो यूनिवर्सिटी वाले हैं, जो विद्यार्थी हैं, वो नहीं इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। केवल जो आईसीआर से एक्रेडिटेशन है या जिनके बीएससी ऑनर्स लिखा रहता है वो इसमें एलिजिबल हैं। दूसरा इसमें लिखा है कि आपके जो टेंथ क्लास है इसमें आपके जो है हिंदी या संस्कृत कोई भी एक सब्जेक्ट होना चाहिए, ये ध्यान रखें। बाकी एलिजिबल जो है पूरा कंप्लीट है ना। बात करें कि इसमें राज्य की बात करें तो कोई भी राज्य हो, सभी सभी राज्य के जो विद्यार्थी हैं, सभी राज्य के विद्यार्थी इस फॉर्म को भर सकते हैं, याद रखें। बस इसमें ये है जो रिजर्वेशन जो मिलेगा, रिजर्वेशन जो मिलेगा वो ओनली मिलेगा हरियाणा, हरियाणा के जो मूल निवासी हैं, हरियाणा के जो मूल निवासी उन्हीं को केवल जो है क्या है रिजर्वेशन मिलेगा। अदर स्टेट के जो स्टूडेंट हैं वो केवल और केवल किस में काउंट होंगे भाई, जनरल में काउंट होंगे, ठीक है, इसका ध्यान रखें।
ठीक है, और देखते हैं और क्या है इसमें। बाकी बेसिक सी चीज़ें कि भाई क्लोजिंग एप्लीकेशन से पहले, हाँ एक और चीज़ है इसमें, इसमें एक और चीज़ क्लियर करके दी है उन विद्यार्थियों के लिए जो फोर्थ फोर्थ ईयर में जो है रनिंग है, जिनकी फोर्थ ईयर स्टूडेंट की चल रही है, उनके लिए इसमें लिख के दिया है कि जिस दिन लास्ट डेट होती है, लास्ट डेट का मतलब ये है कि 19 जुलाई, यही तो है, है ना, 19 जुलाई तक, 19 जुलाई तक जो है क्या होना चाहिए भाई, फोर्थ ईयर कंप्लीट होना चाहिए। मतलब आपके हाथ में पीडीसी या डिग्री होनी चाहिए। ये उनके लिए है जो फोर्थ ईयर के विद्यार्थी जो अभी रनिंग में है उनके लिए ये इसमें लिख के दिया है। जिस दिन क्लोजिंग डेट है एप्लीकेशन की, उसी दिन उससे पहले जो है डिग्री आपके पा, पास होनी चाहिए या पीडीसी होनी चाहिए। क्लियर है? ठीक है, उसके बाद और देख लेते हैं इसमें। अच्छा हाँ, पे स्केल की बात करते हैं। पे स्केल जो है भाई ये देख सकते हैं पैंतीस हज़ार से स्टार्टिंग रहती है इसकी, बहुत अच्छी भाई अच्छी पोस्ट है ये। ठीक है, बाकी इसको कौन भर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या है, सभी भारतीय जो है भर सकते हैं इसको। ठीक है, और कोई एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट 18 से ट्वेंटी फोर्टी टू ईयर है। ठीक है, बाकी एज रिलैक्सेशन इसमें दिया हुआ है। बाकी ये जनरल जनरल चीज़ें इनको अननेसेसरी चीज़ें जिनको ज़रूरत है वो पढ़ लें इनको, है ना। बाकी और देख लेते हैं थोड़ा स्क्रॉल करके जो ज़रूरी चीज़ें हैं केवल उनको ही देखेंगे। हाँ भाई, ये एविडेंस ऑफ एज के लिए जो एविडेंस लगेगा वो आपका टेंथ की मार्कशीट है। एप्लीकेशन फ़ी आपको नेट बैंकिंग के द्वारा ऑनलाइन भरनी है। हाँ, फ़ी डिटेल है, ये फ़ी डिटेल देख सकते हैं, हज़ार रुपये है, ढाई सौ ढाई सौ रुपये है। हज़ार रुपये आपके जो जनरल कैंडिडेट हैं उनके लिए है। ठीक है, और जितने भी अदर हरियाणा के जो अदर राज्य के जितने भी स्टेट के स्टूडेंट हैं उनके हज़ार रुपये लगेंगे। फिर इसमें एक और चीज़ लिख के दी है, किसी भी स्थिति में जो फ़ी है वो रिफंडेबल नहीं होगी। याद रखें, किसी भी स्थिति में फ़ी जो है जो रिफंडेबल नहीं होगी, ये याद रखें, ये इसमें लिखा गया है। और उनका क्या होगा जिन्होंने पहले फॉर्म भरा था, इसकी अभी इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई नहीं है, आती है तो इसी चैनल के माध्यम से मैं आपको दे दूंगा। जब भी इसका सिलेबस अभी जारी नहीं हुआ है, लेकिन ये उम्मीद की जा रही है कि एग्रीकल्चर की वैकेंसी है तो एग्रीकल्चर इसमें आएगा, तो निश्चिंत रहिए, आपकी जो क्लासेज हैं वो प्रोवाइड कराई जाएंगी इसी Agri Power Jaipur Online platform पर। और देख लेते हैं कुछ आ, जो कोई एक ऐसा टॉपिक या एक ऐसा लाइन कुछ छूट गया हो जो इम्पोर्टेंट हो आपके लिए इन्फॉर्मेशन।
हाँ, यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट्स जो हैं ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं। जैसे कि आपको जो है फ़ोटो चाहिए, signature of candidate, scan copy of degree, marksheet, जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उन सभी की जो है स्कैन कॉपी लगेगी, है ना। आप किसी कैटेगरी में हैं तो उसकी लगेगी। अदर स्टेट वालों को कैटेगरी में जनरल में काउंट किया जाएगा तो कैटेगरी का लगाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। और ये बाकी जो रिजर्वेशन वाले हैं उनके लिए ये लगेगा, है ना। कोई जो है गवर्नमेंट में एम्प्लॉई है हरियाणा में तो उसके लिए एनओसी लगेगी वगैरह ये लिख के दिया है, ठीक है। और क्या है, और कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी है नहीं, तो ध्यान रखें भाई, ऐसी कोई और ज़्यादा इसमें और है नहीं, ठीक है। चलिए ठीक है भाई, कुछ विशेष जो चीज़ें हैं उनके बारे में मैंने आपको बता दिया, विशेष चीज़ें हैं वो आपको ध्यान रखनी है, है ना। कब से कब फॉर्म भरे जाएंगे इसका विशेष तौर ध्यान रखें। तो भाई जो भी है इसके लिए जो ऑनलाइन यदि बात करें, जैसे वैकेंसी आएगी तो ऑनलाइन कोर्सेज भी आपके लिए जो है प्रोवाइड कराया जाएगा, निश्चिंत रहिए आप। वैकेंसी को जो सिलेबस है वो अपडेट अभी नहीं हुआ है, जैसे ही अपडेट होगा। अदर फिर भी आपकी कोई इंक्वायरी है, क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, नहीं तो आपकी बहुत ज़्यादा जैसे कमेंट में आपको रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, तो आप मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं triple nine three four seven four nine eight one, ठीक है। इस नंबर पर आप जो है मुझे व्हाट्सअप पर मैसेज या कॉल भी कर सकते हैं, कोई आ, अदर कोई इंक्वायरी है तो फॉर्म रीओपन होने दीजिए, ठीक है डियर स्टूडेंट। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। एक और जो इसी आ, आ, जो है वैकेंसी जो आई हुई है सॉइल सर्वे और इसी में जो आई हुई है एडीओ की दूसरी जो वैकेंसी है उसकी भी मैं अलग से वीडियो डालूंगा, तो उस पर भी चर्चा करेंगे, ठीक है। अभी के लिए thank you so much, share ज़रूर करें, थैंक यू सो मच.